Everyone, once again welcome to my channel. Friends, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं healthy banana chia seed pudding which is rich in omega three protein and fibre and good for weight loss. तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की healthy breakfast recipe.
तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की perfect healthy breakfast and weight loss recipe. इसके लिए हमें यहाँ पर चाहिए एक कप जितना मिल्क। आप इसकी जगह पर आमंड मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। चार चम्मच यहाँ पर हमने लिए हैं chia seeds और इसके साथ साथ थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर, एक पका हुआ केला और थोड़ा सा शहद का हम यहाँ यूज़ करेंगे। हम इसमें आर्टिफिशियल कोई भी मीठा ऐड नहीं करेंगे और इस तरह का जार आपको चाहिए क्योंकि हम ये ब्रेकफास्ट बनाने जा रहे हैं एक जार में, यानी कि breakfast in a jar packed with antioxidants, calcium, fibre, protein and omega three. सबसे पहले आपको क्या करना है, बनाना को आप अच्छे से मैश कर लीजिए और उसके बाद आप डालेंगे इसे जार में। Friends, banana is a natural source of potassium और हार्ट अटैक की जो पॉसिबिलिटीज़ हैं उसको ये कम करता है और बोन्स के लिए, आइज़ के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसके अंदर कैल्शियम बहुत अधिक मात्रा में होता है। weight loss में बहुत ही हेल्पफुल है। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है या पेट का अल्सर है उसके लिए बहुत अच्छा है। डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है और किडनी संबंधित कोई भी समस्या हो उसके लिए भी बनाना का सेवन बहुत ही अच्छा होता है। फ्रेंड्स, आज जो हम ये रेसिपी बनाने जा रहे हैं आप इसे अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड कीजिए। वीक में दो से तीन बार आप इसे अपने ब्रेकफास्ट में शामिल कीजिए और आप इसका असर देखेंगे। मतलब weight loss करने में बहुत हेल्पफुल है, कुकिंग की ज़रूरत नहीं है और इसके साथ साथ आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाएगा और आपके मेटाबॉलिज्म को स्ट्रॉन्ग करेगा। और यहाँ हम इसमें डाल रहे हैं चार चम्मच जितने chia seeds. ये chia seeds दिखने में छोटे से हैं लेकिन वो कहते हैं ना छोटा पैकेट बड़ा धमाका, बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं इसके। और वन फोर्थ चम्मच हमने इसमें डाला है दालचीनी का पाउडर और इसके साथ साथ स्वीटनेस के लिए यहाँ पर हम डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच जितना शहद। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं, वैसे बनाना में नेचुरल स्वीटनेस होती है। और अब आपको इसमें डालना है एक कप जितना दूध। फ्रेंड्स, जो chia seeds हैं वो ग्लूटेन फ्री होते हैं, weight loss में बहुत हेल्पफुल होते हैं। Omega three, fibre, protein, calcium, phosphorus इसमें बहुत अधिक मात्रा में होता है। इसके अलावा एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और काफ़ी सारे मिनरल्स इसमें पाए जाते हैं और ये आपकी बॉडी में ब्लड शुगर और ब्लड प्रेशर को मेंटेन करके रखता है। और ये देखिए हमने सारी चीज़ें इसमें डाल दी हैं, इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब आपको क्या करना है, इसे आपको करीब पाँच से छः घंटे के लिए इसी तरह सोक करके रखना है। अगर आप ओवरनाइट करें तो अच्छा रिजल्ट आएगा। मैं इसे ओवरनाइट सोक करके रख रही हूँ।
फ्रेंड्स, अगर आप वर्किंग हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। रात को आप इसे सोक कीजिए, मॉर्निंग आपका ब्रेकफास्ट रेडी भी हो जाएगा। और ये फिलर का काम करता है। इसे खाने के बाद काफ़ी देर तक भूख नहीं लगती क्योंकि इसमें fibre बहुत अधिक मात्रा में होता है और उससे क्या होता है, weight loss होता है। और ये देखिए, रात भर रेफ्रिजरेटर में हमने इसे इसी तरह से रख दिया था और इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, जो एक परफेक्ट pudding की होती है वो आ चुकी है, क्योंकि chia seeds अपने वेट से तीन गुना ज़्यादा पानी या मिल्क को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और इसके ऊपर आप डाल दीजिए थोड़े से कटे हुए स्लाइसेस बनाना के, और जिस भी फ्रूट से आप चाहें इसे गार्निश कर सकते हैं। थोड़े से हम यहाँ नट्स यूज़ कर रहे हैं, walnuts एंड Pumpkin seeds, क्योंकि Pumpkin seeds जो हैं उसमें भी बहुत अधिक मात्रा में magnesium, zinc, omega three and protein होता है। बैड कोलेस्ट्रॉल को रिड्यूस करता है Pumpkin seeds, मेटाबॉलिज्म को स्ट्रॉन्ग बनाता है। थोड़े से यहाँ पर हम डाल रहे हैं वॉलनट्स यानी कि अखरोट, इसके अंदर भी बहुत अधिक मात्रा में ओमेगा थ्री होता है और weight loss में बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। और ये देखिए हमारी healthy tasty no cooking no sugar banana chia pudding बनकर तैयार है। थोड़े से आप इसके ऊपर बनाना के स्लाइसेस और डाल दें। फ्रेंड्स, अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं, weight loss करना चाहते हैं तो आपके लिए परफेक्ट रेसिपी है। आप इसे ब्रेकफास्ट में ज़रूर इंक्लूड कीजिए। वीक में आप दो से तीन बार इसे ज़रूर बनाइए। नो कुकिंग है, विदाउट शुगर है, बहुत ही हेल्दी है। बेनिफिट्स मैंने आपको इसके बताए हैं। अगर आपको हमारी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई और बढ़िया रेसिपी के साथ। Bye bye, thanks for watching.